Ladki ko propose kaise kare, अक्सर लड़कों का ये सवाल होता है, तो आज इस सवाल का जवाब इस वीडियो में बहुत ही अच्छी तरीके से मैं देने वाला हूँ। Hello friends, love tips YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहला है सही समय चुने। propose करने के लिए सही समय चुनना बहुत ही आवश्यक हो जाता है। आप जब भी propose करें, लड़की आपके साथ कंफर्टेबल फील करे और अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए तैयार हो। एक लेवल पे आप आ चुके हैं कि अब अच्छी से बातचीत हो रही है, अच्छे से फ्रेंड्स बन चुके हैं, अब आगे बढ़े तो कोई दिक्कत नहीं है, एक दूसरे पे भरोसा कर सकते हैं। ये कॉन्फिडेंस जब आप दोनों में आ जाए तब आप आगे बढ़कर propose कर सकते हैं। ये सही समय है। हम सही समय का मतलब ये समझते हैं कि रात को करना है, दिन को करना है, ये नहीं। आप दोनों के रिश्ते में कोई सही समय आ जाए तब चुनना बहुत ही आवश्यक है। दूसरा है रोमांटिक लोकेशन चूज़ करें। propose करने के लिए कोई रोमांटिक जगह हो, जैसे कोई अच्छा प्लेस, समंदर हो, नदी के किनारे, कोई ऐसी जगह जहाँ पे शांति हो और जाकर ही फीलिंग आ रही हो, जैसे पार्क हो गया, कोई ऐसा दूर कहीं पे रेस्टोरेंट बना हो, वैसे लोकेशन पे जाके अगर propose करेंगे तो दिल दिमाग दोनों शांत होंगे, भावनाएँ न्यूट्रल होंगी और वहाँ पे आप क्या करें ये आपको पता लगेगा। तीसरा है अपनी फीलिंग्स क्लियर करें। लड़की को propose करते समय अपनी फीलिंग्स क्लियर कर देना बहुत ही ज़रूरी है। आप उससे बता सकते हैं कि कितना प्यार करते हैं और उसके साथ अपना फ्यूचर कैसे देख रहे हैं, क्या सोच रहे हैं उनके बारे में, क्या समझ रहे हैं, क्यों उनको propose कर रहे हैं, ये जवाब आपको देना है। अपनी फीलिंग साफ-साफ बतानी है कि देखो प्यार है, बहुत ही प्यार है, मैं रह नहीं सकता, बात ख़त्म, इस तरह से। चौथा है रिस्पेक्टफुल बिहेवियर मेंटेन करें। हाँ, ये बहुत ही ज़रूरी है। लड़की को रिस्पेक्ट से ट्रीट करना बहुत ही ज़रूरी है। आप उसे इज्जत देना और उसके साथ पोलाइट बिहेवियर मेंटेन करना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि रिस्पेक्ट जिस रिश्ते में नहीं होती वो रिश्ता एक तरह से देखे तो वैसे जिंदा होता है, लेकिन वैसे ख़त्म ही हो चुका है ऐसा कहा जा सकता है, क्योंकि उस रिश्ते में जान नहीं बची होती। तो आपको रिस्पेक्ट देना बहुत ही ज़रूरी है। आखिरी और पांचवा है रिजेक्शन से कभी भी रिजेक्शन की भी कहीं ना कहीं तैयारी रखें। कभी-कभी लड़की आपका proposal एक्सेप्ट नहीं करती है, कभी-कभी आपको मना भी कर सकती है, तो उसके लिए मेंटली खास करके प्रिपेयर्ड होना बहुत ही ज़रूरी है। अब ये सोचकर भी जा सकते हैं, हाँ ठीक है, जो भी होगा देखेंगे। पॉजिटिव एटीट्यूड रखना, अपने आप को स्ट्रांग बनाए रखना, ये बहुत ही आवश्यक हो जाता है, क्योंकि आपको लगता है कि उनको हाँ कह देना चाहिए, लेकिन हो सकता है उनके कुछ और ख्यालात हो। तो इस तरह से आप ladki ko propose कर सकते हैं। ये पांच तरीके हैं। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपने कभी किसी ladki ko propose किया है, किया है तो कैसे किया है। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों फ्रेंड, वीडियो को देख रहे हैं सारे जी ए बी एफ राजा मजनू लैला जो भी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कोई भी सवाल या सुझाव हो कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिए। THANK YOU दोस्तों। Know better live better.